माता दामोदरी जी का गुरुपुरी सिधारना। गुरु जी के डरोली में निवास के समय अनेक सिख संगत आप जी के दर्शन करने आती थी और नामदान का उपदेश लेकर अपनी मनोकामना को पूरी करके गुरु घर की महिमा करती थी। इस समय बाबा गुरदित्ता जी भी अपने परिवार सहित कीरतपुर से गुरु पिताजी के दर्शन करने आए थे। वैसाखी का मेला बहुत लगा हुआ था। संगत अनंत भेंट लेकर गुरु जी के पास हाजिर हुई। तदुपरांत जब सावन का महीना आया तो एक दिन माता दामोदरी जी ने गुरु जी के पास प्रार्थना की कि महाराज, अब मेरा अंत समय आ गया है, मैं शरीर त्यागने लगी हूँ, मुझसे अगर अनजाने में कोई गलती हो गई हो तो उसे क्षमा कर देना। तो गुरु जी ने कहा, सतनाम का जाप करो, अपनी वृत्ति को प्रभु ज्योति में लगाकर परम गति को प्राप्त हो जाओ। तो माता जी ने उनकी बात मानकर स्नान करके कुशा के आसन पर लेट गए और गुरु चरणों का ध्यान करके शरीर त्याग कर गुरुपुरी में जा विराजे। शरीर का संस्कार करके गुरुजी ने बाबक रबाबी से कीर्तन करवाया और कड़ा प्रसाद की देग बांटकर डेरे आ गए। तेरहवें पर गुरुजी ने बाबा गुरदित्ता जी को पगड़ी बंधवाई और अटूट लंगर बंटवाया। बीबी रामो, भाई साईं दास और उसके पिता नारायण दास का परलोकगमन। इसके पश्चात थोड़े दिनों में ही गुरु जी की साली बीबी रामो, उसका पति भाई साईं दास और ससुर नारायण दास आगे पीछे स्वर्ग सिधार गए। परिवार को गुरु जी ने करतारपुर भेज देना। कुछ दिनों के उपरांत गुरु जी ने बाबा गुरदित्ता को उनके परिवार और माताजी और मरवाही जी सहित घर का सामान बैलगाड़ियों पर लदवा कर करतारपुर भेज दिया और इनके साथ गुरु जी ने श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की बीड़ भी भेज दी, जो फिर सदा के लिए करतारपुर ही रही। आप गुरुजी बीबी रामो आदि के अंतिम संस्कार करने के लिए पीछे ठहर गए। गुरुजी ने भाई रूपे को मांझी बख्शनी। सारे परिवार और सामान को करतारपुर भेजकर गुरुजी ने भाई विधि चंद को कहा, साईं दास और बीबी रामो पर लोग सिधार गए हैं, यहाँ सूनापन छा गया है, उदासी छा गई है, अब हमारा यहाँ रहने का मन नहीं करता, इसलिए कल प्रातः काल चलने की तैयारी कर लो। भाई साधु और रूपे ने अपने नए गांव रूप, रूपेके में एक बहुत बड़ी सुंदर धर्मशाला बनवाई थी, जिसमें सबसे पहले गुरु जी के चरण डलवाना चाहते थे। अपने परम प्रेमियों के मन की इस भावना को पूरी करने के लिए गुरुजी तैयार होकर भाई रूपे के यहाँ पहुँच गए। उनकी श्रद्धा और प्रेम को देखकर गुरुजी ने भाई रूपे को मंजी वरदान में दी और वर दिया कि तेरे घर सात पुत्र होंगे जो गुरु घर के अनन्य सिख होंगे और इस इलाके में आपकी बहुत मान्यता होगी।
कांगड़ निवासी जोध शाह के दर्शन को आना। इस बात का जब जोध शाह को पता चला कि गुरु गुरु जी भाई रूपे के यहाँ आए हुए हैं, तो वह अपनी स्त्री, भाई और कुछ योद्धाओं को साथ लेकर गुरु जी के दर्शन करने आया। गुरु जी को नमस्कार करके राजी खुशी पूछकर फिर युद्धों की बातें सुनकर जोध शाह ने कहा, महाराज, अगर मैं भी आपके साथ अमृतसर और रुहेले गांव के युद्धों में शामिल होता तो मैं भी शत्रु के साथ दो हाथ करके आप जी को दिखाता। तो गुरु जी ने कहा, जब फिर कोई ऐसा समय बनेगा तो तुझे खबर करेंगे, तुमने हमारी सहायता के लिए आ जाना। गुरु जी के पास दर्शन करने वालों की भीड़ लगी रहती थी। कई प्रकार के शस्त्र, घोड़े और और अन्न वस्त्र नगद भेंट लेकर सिख संगत हाजिर होती और गुरु जी की खुशी प्राप्त करके निहाल होती। लाहौर के सूबे ने काबल के सिखों से गुरु जी के लिए लाए गुरु जी के लाए दो घोड़े छीन लिए। गांव रूपेके में एक दिन जब गुरु जी का दीवान सजा हुआ था तो काबल की संगत के साथ गुरु जी के दो मसंद भाई ताराचंद और बख्तमल ने आकर प्रार्थना की कि सच्चे पातशाह, आप जी की कार भेंट भेंट इकट्ठी करके हम आप जी के लिए दो बहुत बढ़िया घोड़े खरीद कर काबल से संगत के साथ आ रहे थे, तो लाहौर के सूबे ने वह दोनों घोड़े ज़बरदस्ती छीन लिए और शाही तबेले में बांध लिए हैं। इस बात का हमें बड़ा दुख है। हम बड़े प्रेम के साथ सेवा करके इन घोड़ों को आप जी की सवारी के लिए लाए थे। गुरु जी ने धैर्य दिया और वचन दिया कि तुम्हारे मन की इच्छा पूरी हो जाएगी। आपकी तरफ से हमको घोड़े पहुंच गए हैं। भाई बिधि चंद ने एक घोड़ा ले आना। बाद में विचार करके गुरुजी ने भाई बिधि चंद को कहा कि इन प्रेमियों के मन की इच्छा को पूरा करने के लिए जैसे तैसे करके इन घोड़ों को तुम हमारे पास ले आओ। यह काम तेरे ही करने योग्य है। बिधि चंद ने कहा, महाराज, जैसे आज्ञा करो मैं हाजिर हूँ। बिधि चंद गुरुजी से खुशियाँ लेकर लाहौर को चल पड़ा और लाहौर पहुंचकर भाई जियनू एक सिख के घर ठहर गया। दूसरे दिन भाई बिधि चंद बड़े अच्छे नरम हरे हरे घास की गठड़ी खोद खोद कर किले के द्वार के आगे आ बैठा। शाही घोड़ों के तबेले का दरोगा सोंधे खां घास की गठड़ी का मूल्य करके भाई बिधि चंद से उठवाकर घोड़ों के तबेले में ले गया और कहा कि यह घास इन घोड़ों के आगे डाल दो। भाई बिधि चंद ने घास को बहुत अच्छी तरह घोड़ों के आगे डाल दिया और फिर आपने घोड़ों को अपने कपड़े से ही मुंह और पैरों तक बड़ी अच्छी तरह साफ कर दिया। इस सफाई से घोड़े भी बहुत खुश होकर घास खाने लगे और दरोगा भी बहुत खुश हुआ कि इसने पातशाह घोड़े के घोड़े से बहुत प्रेम प्यार दर्शाया है।
इस प्रसन्नता के कारण सौंदे खां ने विधि चंद को कहा कि तुम रोज़ ही एक गठड़ी अच्छे घास की इन घोड़ों के लिए ले आया करो और रात भी घोड़ों के पास ही रहा करो, पैसे तुम्हें महीने की तनख्वाह के हिसाब से मिल जाया करेंगे। इस फैसले के अनुसार विधि चंद को घोड़ों के तबेले के पास रहने को जगह मिल गई और वह रोज़ ही एक गठड़ी घास की लाकर घोड़ों की मालिश और सफाई करके बड़े प्रेम से खिलाता। सौंदे खां दरोगा विधि चंद पर बड़ा खुश रहता। इस तरह भाई विधि चंद ने कुछ दिनों में ही सब कुछ देखभाल कर कर एक घोड़ा लेकर बाहर निकलने की योजना बना ली। एक दिन भाई विधि चंद ने अपने सारे साथी नौकरों और पहरेदारों को कबाब के साथ बहुत शराब पिलाकर बेहोश कर दिया और आप घोड़े पर सवार होकर किले की पिछली दीवार से उसको रावी दरिया में जो किले के साथ ही बहता था छलांग मरवा दी। दरिया से घोड़े को पार करके विधि चंद यह तुक गुर मेरे साथ सदा है नाले, सिमर सिमर तिस सदा समाले पढ़ता हुआ जंगल देश में गुरु जी के पास भाई रूपे के गांव पहुंच गया। घोड़े को देखकर भाई बखत मल मसंद ने बताया कि महाराज, इस घोड़े का नाम दिलबाग है। गुरु जी ने विधि चंद पर खुश होकर उसको शाबाशी दी और घोड़े की देखभाल के लिए भाई जेठे को नियत कर दिया। भाई विधि चंद ने दूसरा घोड़ा लाना। सुबह जब सौंदे खां को पता चला कि दिलबाग घोड़ा तबेले में नहीं है तो उसने यह बात बादशाह को बताई। बादशाह ने अपने खोजियों को घोड़ा ढूंढने के लिए हुक्म दे दिया। खोजी घोड़े को खोजने लगा। इधर भाई विधि चंद दूसरा घोड़ा लाने के लिए गुरुजी से शाबाशी लेकर लाहौर को चल पड़ा। गुरुजी आप भाई जोध की श्रद्धा और प्रेम को देखकर उसके गांव कांगड़ा को चले गए। भाई विधि चंद भाई रूपे के गांव से चलकर तीसरे दिन लाहौर पहुंच गया और एक धर्मशाला में जा डेरा किया। वहां भाई विधि चंद ने शाही ढिंडोरा सुना कि जो भी कोई बादशाह के घोड़े का पता बताएगा उसको मुंह मांगा इनाम दिया जाएगा। यह ढिंडोरा सुनकर विधि चंद ने एक सिख भाई बहोड़ू के द्वारा एक लंबा चोला तैयार करवाकर गले में डाल लिया और हाथ में ज्योतिष बताने के लिए संगली पकड़ ली। अपने सिर के केश खोलकर पीछे पीठ के ऊपर फेंक दिए, दाढ़ी दो तरफ करके खोल दी। इस तरह दिल्ली वाल के ज्योतिषी बनकर किले के सामने जा बैठा और संगली फेंककर ज्योतिषियों को ज्योतिषियों की तरह बातें करने लगा। जब इस बात का दरोगे सौंधे खां को पता चला कि कोई ज्योतिषी आया है तो उसने ज्योतिषी को बुलाकर कहा कि अगर तुम बादशाह के घोड़े का पता बता दोगे कि वह कहाँ है और किसने चुराया है तो तुमको मुंह मांगा इनाम दिया जाएगा। ज्योतिषी ने कहा, मैं खुदा के हुक्म के साथ पूरा पूरा पता बताऊंगा, परंतु पहले मुझे वह जगह देखनी पड़ेगी जहां से घोड़ा चुराया गया है। यह बात सुनकर सौंदे खां ज्योतिषी को किले में ले गया और तबेले वाली जगह जहां घोड़ा बंधा हुआ था दिखलाई। ज्योतिषी ने वहां बैठकर अपनी संगली दो तीन बार जमीन पर हिलाई और फिर आकाश की ओर देखकर कहा कि जिसने घोड़ा लिया है और जिसके पास अब घोड़ा है वह सब कुछ बताऊंगा। अगर रात के समय सारे दरवाज़ों को ताला लगा दिया जाए और किले के आगे पहरा खड़ा कर खड़ा हो जाए, सारे नौकर उस रात की तरह ही अपने अपने स्थानों पर सो जाएं, फिर मैं दूसरे घोड़े की सुधि लेकर आपको सब कुछ सुबह बता दूंगा। ज्योतिषी की इस बात पर भरोसा करके रात के समय उस तरह ही किया गया। जब एक पहर रात बीत गई तो विधि चंद दूसरे घोड़े गुलाब गुलबाग पर सुनहरी जीन डालकर उसे तबेले से बाहर ले आया और उस पर सवार होकर ऊंची आवाज़ में कहा कि पहले घोड़े का पता यह है। वह इस समय जंगल देश के भाई रूपे के गांव में श्री guru harigobind जी के पास है। उसको वह घसियारा ही ले गया था जो आपने कसेरा नौकर रखा था। यह दूसरा घोड़ा भी वह घसियारा कसेरा ही ज्योतिषी बनकर उस पहले घोड़े के पास गांव रूपे के गुरु जी के पास ही ले चला है। इसके पश्चात भाई विधि चंद ने घोड़े को चाबक मारकर पहले की तरह ही किले की दीवार कुदवाकर दरिया में फेंक दिया और दरिया पार करके रास्ते में झूमता रहा और झूम झूम कर गुरुजी के गुण गाने लगा। रुपए के गांव पहुंचकर जब भाई विधि चंद को पता चला कि गुरुजी कांगड़ चले गए हैं तो विधि चंद घोड़ा लेकर गुरुजी के पास कांगड़ पहुंच गया। गुरुजी विधि चंद को घोड़े सहित देखकर बहुत खुश हुए और शाबाशी देकर वचन किया, भाई विधि चंद, हम तुम पर बहुत खुश हैं, तुम निहाल हुए हो।
सतनाम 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 जी, वाहेगुरु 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 जी। सतनाम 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 जी, वाहेगुरु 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 जी। वाहेगुरु वाहेगुरु, तेरा शुक्र है, शुक्र है, शुक्र है तेरा दातिया, तेरा शुक्र है।